अस्सलाम welcome to Pakistan stock नेटिक। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त और बहनें खैरियत से होंगी। आज जो है वो नया महीना चढ़ चुका है, यकम तारीख है आ, मार्च की, और महीने का पहला दिन, उसके साथ साथ फाइनेंशियल वीक का पहला दिन। तो आज काफ़ी सारी बातें करने वाली हैं, चलते हैं तो देखते हैं कि आज मार्केट ने क्या किया और क्या पोजीशन रही। आज मार्केट ने तकरीबन 275 पॉइंट जो है वो हमसे ले लिए वापस, आ, लेकिन एक वक्त पर तो शायद ये महसूस हो रहा था कि मार्केट जो है वो पूरा एक किलो जो है आ, वो शायद निकाल लेगी, आ, लेकिन बात जो है वो चले फिर कोई एक पाव के करीब आगे जो है वो सिमट गई। एक किलो से मुराद ये था कि शायद कोई हज़ार पॉइंट निकल जाए, और लेकिन चलें दैट्स गुड साइन, एक अच्छी रिकवरी जो है वो हमें देखने को मिली। आ, बहुत सारे लोग जो थे वो पैनिक थे, तो यकीनन कुछ लोगों ने सेल भी किया होगा। तो देखते हैं जी सर्किट ब्रेकर की क्या पोजीशन है, फिर इंशाल्लाह तफसीलन गुफ्तगू जो है आ, वो करने की कोशिश करेंगे जब हम आ, समरी डिस्कस करेंगे। सर्किट ब्रेकर की पोजीशन देखें तो अपर कैप में आ, ठीक है, ऐसा सॉइल मिल हो गया, बड़ा शेयर है। देखिए जो शेयर सौ रुपए के करीब होता है ना, मैं उसको थोड़ा सा बड़ा कंसीडर करता हूँ। यार हम जैसे छोटे इन्वेस्टर के लिए तो वो बड़ा ही है ना, सौ रुपये वाला शेयर, और छः सौ रुपये वाला शेयर तो फिर बहुत ही बड़ा है। तो इंडस डाइंग भी हो गया, फिर चलें दो तीन कंपनीज हैं अपर कैप तो गुड है, क्योंकि सारे अब ये देखें कि जितनी भी कंपनीज अपर कैप हुई हैं सारी बड़ी कंपनीज हैं। इसमें कोई दो रुपये वाला, पाँच रुपये वाला, दस रुपये वाला, बीस रुपये वाला कोई शेयर नज़र नहीं आ रहा। ठीक है, ये भी एक सिग्निफिकेंट चीज़ होती है जिस जिसको हमें सीखने की ज़रूरत है। कि जब अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कि मैं वीडियो के अंदर बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं जो कि आसमान को जाके छू पड़ी हैं, लेकिन मैंने कभी उनके ऊपर डिस्कस नहीं किया। हालांकि बहुत सारे दोस्त अहबाब जो हैं वो गिला शिकवा भी करते हैं, लेकिन मैं नहीं करता। अब देखना होता है कि किस वक्त कौन सी चीज़ जो है वो ऐसी है जिसको जिसमें आप इन्वेस्ट करें। हर चीज़ हर वक्त इन्वेस्ट करने के लिए नहीं होती। ये मेरी एक अपनी ज़ाती राय है, ये मेरी अपनी ज़ाती स्ट्रेटजी कह लें आप, जो कि यकीनन गलत भी हो सकती है। आगे हम करते हैं लोअर कैप की बात। तो लोअर कैप में आगा हो गया आज, अच्छे वॉल्यूम के साथ हुआ, I am happy. अब जिनके पास है वो माइंड ना कीजिएगा। कहने का मतलब ये होता है कि जब कोई कंपनी जो है वो अच्छे वॉल्यूम के साथ लोअर कैप हो <laughs> तो बहुत सारे लोगों का सदका निकल जाता है। <laughs> तो आगा ने आज जो है वो कुर्बानी दी और वो अपने सर ले लिया।
आ, उसके बाद अगर हम देखें पाक डाटा कॉम को लोअर लोअर कैप लगा दो लाख बारह हज़ार के साथ, क्योंकि ये सौ रुपये वाला शेयर है तो चले हम इसको दो लाख के साथ कंसिडर कर लेते हैं। आ, सना को लगा कैप नीचे की तरफ पंद्रह हज़ार पे। आई हैव नो आइडिया, मेरी कोई स्टडी नहीं है सर इन, इन इनके बारे में। आ, आगे चलते हैं। <clears throat> तो देखिए मार्केट ने आज 700 पॉइंट तक भी हाथ लगाया एक वक्त में ना, लेकिन आप यकीन कीजिए कि मैं अभी भी लोअर कैप से खुश नहीं हूँ। <laughs> अब इसका ये मतलब नहीं है कि धड़ाधड़ ठका ठक जो थे वो वो लोअर कैप लगने चाहिए थे। यार मैं चाहता हूँ कि दो कैप दो चार लग जाते, जिस तरह एक आगा को लगा इस तरह से दो की दो तीन और कंपनीज के लग जाते तो बाकी सबका जो था वो <laughs> जान छूट जाती। आ, लेकिन इसका भी इम्पैक्ट बहुत आया होगा, ये हम समरी में डिस्कस करेंगे। आपको याद होगा कि जब ये लास्ट मैंने वीडियो अपलोड की थी, आई थिंक सो के फ्राइडे वाले ना संडे वाले दिन जो मैंने वीडियो अपलोड की थी उसमें जो हमने प्रीवियस रिव्यू लिया था मार्केट का, तो उसमें मैंने आपसे गुजारिश की थी कि सर मार्केट तो सौ पॉइंट नीचे है, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे उस उन सौ पॉइंट का वजन जो है वो पाँच सौ पॉइंट के बराबर लग रहा है। तो माशाल्लाह बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर जो है वो अच्छा खासा जो है वो इख्तलाफ किया, जो कि बड़ी अच्छी बात है, मैं बड़ा खुश हुआ। देखिए सर बात ये होती है कि हमने सर ये देखना होता है कि यार मार्केट में से चले ठीक है पॉइंट पाँच सौ निकल गए, चार सौ निकल गए, तीन सौ निकल गए, उसका इम्पैक्ट क्या आया, इम्पैक्ट बेसिकली हमने देखना होता है और इम्पैक्ट के मुताबिक ही हमने स्ट्रेटजी जो है वो उसको डिजाइन करना होता है। खैर अब भी बातें तो बहुत सारी होंगी। दो सौ सतासठ आज नीचे की तरफ और पचानवे कंपनीज जो हैं वो ऊपर की तरफ। चलें यार फिर भी ठीक है, रिकवरी हो गई थोड़ी सी मार्केट की। ऑटोमोबाइल असेंबलर की बात करें, मिलत ट्रैक्टर ने थोड़ा सा रिकवर किया, पाक सुजुकी थोड़ा रिकवर कर गया, बाकी नीचे आ, सारे के सारे नीचे, गंधारे भाई दोनों नीचे। इसके बारे में बहुत सारी जो थी वो लोगों को पता नहीं क्या क्या जो है वो चांद सितारे दिखाए गए थे, आई हैव नो आइडिया। बहरहाल मेरे पास इस वक्त ऑटोमोबाइल असेंबलर में से कोई एक शेयर भी नहीं है। तो आगे चलते हैं। मैंने उस दिन भी आपसे जिक्र किया था कि there is a lots of opportunities, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज जो है वो पैदा हुई हैं, लेकिन ये डिपेंड करता है कि अब इसको अवेल कैसे किया जाए। तो अवेल करने का जो है वो एक तरीक़ाकार होता है जिसको हम लोग कहते हैं पोर्टफोलियो मैनेजमेंट। फिर मैंने लास्ट वीडियो के अंदर जो था ये इस चीज़ के ऊपर अच्छा खासा जोर दिया था कि सर जी बेल्ट टाइटनिंग कर लें। <laughs> मुझे नहीं पता कि बेल्ट टाइट किस किसने की थी, तो देखेंगे जी इंशाल्लाह।
आ, तो डोंट वरी, देखिए परेशान नहीं होना। अगर कोई बंदा परेशान है तो वो मुझसे राब्ता कर ले। चलें जी, आपको एक खुली ऑफर है कि अगर कोई बंदा परेशान है अपने पोर्टफोलियो के हवाले से तो वो मुझसे राब्ता कर ले। मैं जितना भी बिजी होऊंगा ना, मैं सर उसको थोड़ा बहुत टाइम ज़रूर दे दूंगा और कोई फीस नहीं होगी। चलें जी, खुली खुली ऑफर। सर परेशान लोगों का ये काम नहीं है। आगे चलते हैं जी, ऑटोमोबाइल पार्ट्स की बात करें, आ, एक बैटरी ऊपर एक रुपया, पैंथर टाई थोड़ा सा रिकवर किया, आ, थल ने थोड़ी सी हिम्मत दिखाई, ठीक है यार, नॉट बैड है। अब मैं नहीं समझता कि कोई इतना बुरा हाल है। आ, लोड्स में से उन्नीस पैसे निकल गए यार, लोड्स तो मुझे लगता है पंद्रह रुपये पे जाकर रुकेगा। आगे चलते हैं, केबल्स की बात करें, वेव्स हमारा और नीचे चला गया है। मैंने उस दिन जो था वो जिक्र किया था कि सर अभी इसकी नई कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, तो नई कैलकुलेशन करेंगे तो फिर आपके साथ भी डिस्कस करेंगे। सर मेरे पास भी है, लॉस में है, सीधी सी बात है, जो चीज़ लॉस में है वो लॉस में है, चाहे वो मेरे पास ही क्यों ना हो। आ, सीमेंट की बात करें, सीमेंट के काफ़ी सारे शेयर्स जो एक वक्त में तो लग रहा था शायद सारे नीचे हैं, लेकिन काफ़ी ले रिकवरी दिखाई है। आ, अच्छी बात है। आ, जिनके पास देखिए ये जो वक्त है ना, ये नई बाइंग का नहीं है, ठीक है। आप देखिए आपको एक अपॉर्चुनिटी मिली है, अब आप उसको अवेल करें, अपनी पोर्टफोलियो मैनेजमेंट करें, थोड़ा सा कार्ड शार्ट यकीनन आपने की होगी, उसमें से कुछ निकालें, कुछ एडिशन करें, आ, को लेवल शेवल सेट करें ना अपने, समझा करें। दीवान सीमेंट आज फिर निकल गया, जो इसने दो कैप लगाए थे, मेरा ख्याल नहीं कि शायद निकल नहीं गए सारे पैसे इसमें से। आगे चलते हैं, फ्लाइंग का आज फिर अठारह पैसे ऊपर, चलो गुड है यार, इन हालात में भी कोई तो है। आ, केमिकल सेक्टर में ओके, डेस्कॉन और नीचे चला गया एक रुपये छः पैसे, चलो कोई बात नहीं। एंग्रो पॉलीमर पचास तोड़ गया, बल्कि फिफ्टी टू लगाया है, गुड। आ, छोटा निमर बड़ा निमर, ओके कोई बात नहीं, आगे चलते हैं जी। देखिए मैंने आपको याद होगा कि लास्ट भी जब मैंने आ, समरी को डिस्कस किया था तो मैं ज़्यादा शेयर्स के नाम नहीं ले रहा था सर, उसकी रीज़न भी यही थी कि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि फ़र्ज़ करें, देखें बाज़ लोग, हर बंदे का अपना अपना एक जो फेथ होता है ना, अपना अपना एक सम, फेथ क्या कहना चाहिए, बल्कि अपनी अपनी एक राय होती है। कुछ लोग जो है वो माशाल्लाह वीडियो देखते हैं तो उन वो उनकी एजम्पशन होती है कि जी ये जिस शेयर का नाम लेंगे वो शेयर थोड़ा बेहतर होगा, ये होता है ना सर। तो मैं उसमें थोड़ा थोड़ा सा होता है यार कि कहीं मैं किसी शेयर का नाम लूँ उसका लेवल अच्छा ना हो तो कहीं कोई लेके फंस ना जाए। तो मैंने उस दिन भी नाम ज़्यादा नहीं लिए थे, मैं आज भी थोड़ा इख्तसार से काम ले रहा हूँ। देखें देखें सर, बात ये होती है कि जिस वक्त मार्केट चल रही होती है ना ऊपर की तरफ, उस वक्त तो देखें कैलकुलेशंस भी कोई खास नहीं होती, बस जो भी आप उठा लें वो चल जाएगा। बात तो सर अब पता लगेगा कि जो आप जब आप शेयर निकालेंगे, गिरती हुई मार्केट में से शेयर निकालना और उसका लेवल डिसाइड करना, this is the portfolio management. Market अगर ऊपर की तरफ है, वो ग्रीन है, हर रोज 400 पॉइंट, 200 पॉइंट, 300 पॉइंट उसके अंदर ऐड हो रहे हैं, सर मैं यकीन कीजिए उस कैलकुलेशन को कोई कैलकुलेशन नहीं मानता। कैलकुलेशन का पता तो अब अब चलेगा कि आप कैलकुलेशन कैसे करते हैं, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का तो अब पता चलेगा कि जब शेयर्स नीचे की तरफ हों, बीस बीस परसेंट, पंद्रह पंद्रह परसेंट आपका पोर्टफोलियो जो है वो लाल हो चुका हो, आपके पास फंड्स भी कम हो, तो जो बंदा सरवाइव अब करेगा वो लॉस से बचेगा। देखिए लॉस को बुक करना, this is not the portfolio management. ये कोई पोर्टफोलियो मैनेजमेंट नहीं है कि शेयर नीचे गया ठीक है जी लॉस बुक कर लें, ऊपर गया जी बेच दें, ये क्या बात हुई भाई। बिजनेस, बिजनेस ये है कि जब आपके ऊपर बुरा वक्त आए तो फिर आप उसमें सरवाइव कैसे करते हैं, इसको कहते हैं मैनेजमेंट, चाहे वो आप दुनिया का कोई भी बिजनेस कर लें। तो इसलिए अब मैनेजमेंट करें। मैंने एक पोस्ट भी की थी आज facebook के ऊपर, <laughs> उसका कोई अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आया। आगे चलते हैं, कमर्शियल बैंक्स की बात करें, अस्करी ने थोड़ी इम्प्रूवमेंट दिखाई सर, ये जिनका बैंक है वो डाडे बंदे हैं वो ठीक है। बैंक अल्फला भी थोड़ा बेहतर रहा। बीओपी मैंने आपसे याद होगा जब इसने नौ पैंसठ लगाया था, मैंने कहा ये वापस नौ पे ही आएगा, आ गया, चले कोई बात नहीं। आ, फैसल बैंक सोलह रुपए पे, आ, उसके बाद यार नेशनल बैंक का तो बड़ा धमा चौकड़ी मची हुई थी कि इसका पता नहीं कितना प्रॉफिट बढ़ गया है और पता नहीं क्या कुछ हो गया है। मैंने वैसे इसका स्ट्रक्चर नहीं देखा, लेकिन वैसे मुझे जो थी वो कुछ मैसेजेस आए थे कि जी इसके बारे में आपकी क्या राय है, तो मैंने कहा सर मैंने तो अभी इसका स्ट्रक्चर नहीं देखा तो मैं कुछ कह नहीं सकता। तो मैं अभी भी अपनी बात पे कायम हूँ कि मैंने इसका स्ट्रक्चर नहीं देखा। आ, उसके बाद इंजीनियरिंग सेक्टर सारा ही नीचे, आ, मुगल मजीद ऊपर तीन रुपये, अमरेली शमरेली सारे नीचे। चलें कोई बात नहीं यार, अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिली हैं इसमें। बोलान कास्टिंग में से चार रुपए निकल गए। अच्छा चलें, फर्टिलाइजर सेक्टर सारा ही ग्रीन, माशाल्लाह माशाल्लाह। देखें ग्रीन तो हुआ ना, चाहे तीस पच्चीस तीस पैसे हुआ है, हुआ तो है ही है ना भाई। इस तरह गिरती हुई मार्केट में किसी पूरे के पूरे सेक्टर का उठ जाना गुड साइन होता है।
आ, मैंने लास्ट वीक की वीडियो के अंदर भी ये बात जो थी वो आप लोगों से शेयर की थी कि फर्टिलाइजर सेक्टर जो होता है ना ये तकरीबन ठीक ही होता है, इसमें स्टेबल शेयर्स ही होते हैं। और तो फिर मैंने साथ में ये भी कहा था कि यार इसका ये मतलब नहीं है कि अगर फौजी फर्टिलाइजर बिन कासम अगर नीचे है तो आप माइंड कर जाएं, वो भी ठीक है। चलें शुक्र है सारे चल गए आज हैं, चलो कोई बात नहीं यार, जिनके पास भी है एंजॉय करें। पर्सनल फूड मेरे पास वैसे कोई नहीं है इनमें से। आ, फौजी फूड की, सॉरी पर्सनल फूड की बात करें, अल शहीर और नीचे, चलो मुझे लगता है ये बारह रुपये पे चला जाएगा, मेरे पास भी है वैसे ना, ये कैलकुलेशन करेंगे जी इसकी दोबारा। और सारे नीचे यार फूड के बड़े अच्छे शेयर्स जो है ना वो लेवल्स पे आए हुए हैं वैसे दो तीन, तो इंशाल्लाह देखेंगे उनको। आ, ग्लास, ओए होए होए होए, बीजीएल ने तो कमाल नहीं कर दिया, सेवनटीन एटी फाइव, आठ पचास भी लगाया, गुड हो गया यार। मेरे पास नहीं है वैसे आजकल, वैसे ये ग्लास चल रहे हैं वैसे थोड़े थोड़े से ना, बल्कि थोड़े थोड़े से क्या धमाधड़ चल रहे हैं। आ, मेरे पास इनमें से कोई नहीं है। इंश्योरेंस की बात करें सारा ही नीचे यार। इंश्योरेंस असल में पाकिस्तान में आपको पता है कि बहुत सारे लोग इंश्योरेंस करवाना पसंद नहीं करते, मुझ समेत। हालांकि यहाँ पर हमारी मजबूरी है यूके के अंदर कि हमें इंश्योरेंस करवानी पड़ती है, गाड़ी की इंश्योरेंस, घर की इंश्योरेंस, और पता नहीं क्या क्या इंश्योरेंस जो है यार, वो यहाँ पे करवानी ज़रूरी होती है। थोड़े से कानूनी मामलात हैं पाकिस्तान में, चूँकि ये इतना सख्ती नहीं है तो इसलिए वहाँ पर ना यकीन कीजिए कि ये जो है ना इंश्योरेंस, इसका कोई ख़ास मुस्तकबिल नहीं है। <laughs> अब ये इंश्योरेंस वाले भाइयों से माजरत के साथ, ठीक है ना। आ, तो इसलिए जो है ना वो, अब मुझे यहाँ से एक बात याद आ गई, वो हमारे उस्ताद साहब भी ये वाक़या सुनाया करते हैं, वो कहते हैं इंश्योरेंस वाला बंदा था ना, तो वो किसी के पास गया, उसको उसने जाके सारी तफसील समझाई बताई, तो उसने कहा यार मैं तुम्हारी बात समझ गया, यानी कि पैसे भी मैं ही दूं और मरूं भी मैं ही। <laughs> उसने कहा भाई मैं नहीं करवाता, कि पैसे भी मैंने देने हैं, मरना भी मैंने ही है। <laughs> तो कहने का मतलब ये है कि <coughs> माफ कीजिएगा यार, वो हंसते हंसते जो है ना। अच्छा ये हंसने का मतलब ये नहीं है कि आज मेरा पोर्टफोलियो इफेक्ट नहीं हुआ, सर जी मेरा भी हुआ है, लेकिन अपने आप को ना थोड़ा थोड़ा सा इजी रखना चाहिए, ज़रा अच्छा फैसला हो जाता है। अच्छा जी आगे चलते हैं, इन्वेस्टमेंट बैंक्स, इसमें एस्कोट एस्कोट आ गया नौ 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 पचास से भी नीचे। अच्छा जी, J S global, J S investment उन्नीस रुपये पे आ गया, चलो गुड हो गया। आगे चलें जी। आ, बस ठीक है यार, ये इन्वेस्टमेंट बैंक्स भी है ना, बस ये एवं चलती फिरती हैं ना <laughs> चलते फिरते दर्रे के पिस्टल्स ही है, ये आगे को नहीं तो पीछे की तरफ चल जाते हैं। आ, पाकिस्तान में यार ये स्टॉक मार्केट के अंदर सेक्टर ही चार पांच हैं, बाकी सेक्टर्स तो वैसे ही पता नहीं वो क्या कहते हैं होते हैं, भाग के जो है ना वो साथ मिले हुए हैं। आ, वो तेरी सारा ही लाल बादशाह में से बत्तीस रुपए निकल गए यार आज। फिल्में शिल्में सारी नीचे। आ, यार वैसे इसमें दो तीन शेयर्स हैं जो बड़े अच्छे लेवल पे आए हैं, यकीन कीजिए बड़े बड़े अच्छे शेयर जो है ना वो बड़े बड़े अच्छे लेवल पे आ रहे हैं इंशाल्लाह। तो इसकी करेंगे कैलकुलेशन और आपसे भी कुछ ज़्यादा नहीं लेकिन कुछ आपके साथ आ, करेंगे इंशाल्लाह ताला ना। Oil and exploration companies PPL 8930 तक गया। मुझे एक दो दोस्तों ने मैसेज किए 89 तक जाने लगा है, मैंने कहा यार उठा लेना <laughs> खरीद लेना, मेरे पास तो पैसे नहीं है। अब पता नहीं किसी ने खरीदा है कि नहीं। <clears throat> S N G P I recover कर गया जी फिर माशाल्लाह इकतीस पैसे, चलें गुड है यार, कुछ तो रिकवर किया। हैस्कोल रिकवर कर गया, वाह। अच्छा यार हैस्कोल के बारे में मुझे याद आया कि वैसे तो मैंने पहले कह दिया है कि यार जो बड़ा ही परेशान है ना वो प्लीज़ मुझसे राब्ता कर ले, ठीक है। आ, लेकिन हैस्कोल के हवाले से एक दो बातें हैं यार, वो मैं वीडियो में इसलिए नहीं करना चाहता कि बहुत सारे लोग जो है ना वो फिर उन बातों को ना हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट जो है ना वो आ, उसकी अंडरस्टैंडिंग नहीं कर पाते या मैं समझा नहीं पाता, क्योंकि हैस्कोल बड़ा ना समझ लीजिए दुखती रग है, इसके बारे में बात करना और फिर उसके बाद में अंडरस्टैंडिंग का भी ना होना, तो फिर लोग माइंड बड़ा करते हैं यार, ठीक है ना। तो एक मेरे जो दो चार जो दोस्त हैं जानने वाले जिनके पास ये हैस्कोल है वो तो मेरे साथ राब्ता करें, बाकी लोग जो है वो भी टेक्स्ट करके पूछ लीजिएगा। अब वो प्लीज़ आप टेक्स्ट जो है वो व्हाट्सएप पे कीजिएगा, यूट्यूब पे ना कीजिएगा, ठीक है, आ, क्योंकि यूट्यूब पे आजकल मुझे टाइम ज़रा कम मिल रहा है। तो वो उनके साथ एक उनको एक मशवरा देंगे, लेकिन वो कोई हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक नहीं होगा भाई, वो सिर्फ एक छोटी सी राय होगी। आ, उसके बाद पेपर एंड बोर्ड की बात करें, सेंचुरी और नीचे डेढ़ रुपया, चलो शुक्र है। मैरियट और नीचे नहीं यार, मैरियट चौदह रुपये भी आ गया यार, ये मैंने खरीदा है आज थोड़ा सा, नहीं खरीदा मेरा ख्याल है। आ, उसके बाद फार्मा सारा ही नीचे, चलो शुक्र है ग्लैक्सो थोड़ा सा ऊपर चला गया। <laughs> अच्छा जी, यार ये जो फार्मा है ना, इसके बारे में ना एक थोड़ी सी बात जरा सुन लें प्लीज, बराए मेहरबानी, तमाम दोस्त जरा नजदीक नजदीक हो जाए। यार देखें, जिस बंदे के पास इन्वेस्टमेंट जो है वो पाँच लाख या उससे कम है ना, अब ये बात जरा थोड़ी सी समझ लीजिएगा, जिसकी इन्वेस्टमेंट पाँच लाख या उससे कम है वो प्लीज इस सेक्टर से दूर रहे, सिंपल सी बात है। पावर जनरेशन है डिस्ट्रीब्यूशन, बाकी ये सिर्फ मेरी एक राय है, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप उसके साथ इत्तेफाक करें। पावर जनरेशन कैपको और नीचे, इसमें तीस पे तो नहीं जाना। <laughs> वैसे मेरी कोई कैलकुलेशन नहीं है, देखेंगे इंशाल्लाह। निशात चूनिया थोड़ा सा ऊपर, निशात पावर ऊपर थोड़ा सा, चलें कोई बात नहीं। आज ही इंशाल्लाह वो बर्जर का हम चार्ट डिस्कस करेंगे, वो मैंने निकाल लिया है, तो कल इंशाल्लाह शुगर का कोई निकालेंगे जी। मैंने आपसे कहा था कि इंशाल्लाह अब इस पे बात थोड़ी सी करेंगे। आज सिंथेटिक ऊपर, वाह जी वाह, ट्राई स्टार पॉलिएस्टर ने आज नौ छियालीस मारा, साठ पैसे ऊपर, वाह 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 वाह। हमें क्या फ़ायदा जी, मैंने तो बेच दिया था नौ बीस पे ही, बल्कि नाइन सेवेंटी फाइव लगाया इसने, गुड है यार। आ, उसके बाद टेक्नोलॉजी सेक्टर, नेटसोल ने थोड़ी सी रिकवरी दिखाई चार रुपए की, एवेंसन थोड़ा सा ऊपर गया, एवियन चलो ठीक हो गया यार। <clears throat> आ, पाक डाटा कॉम ने लोअर लॉक मारा, चलो ये भी ये भी अच्छा हो गया है। पीटीसीएल बारह बारह पैसे आज नीचे गया और मैंने इसको खरीदा। <laughs> मैंने मैंने इसको खरीद के मैंने फिर उसकी पिक्चर खींच के ना तो अपने दोस्तों को भेजी, मैंने कहा भाई मैंने तो खरीदा। <laughs> आ, बाकी सारा नीचे टेक्सटाइल कंपोजिट में एसगार्ड नाइन ऊपर। फिर इंशाल्लाह ना ये इस तरफ भी आएंगे, ये है ना क्या कहते हैं इसको, टेक्सटाइल की तरफ भी आएंगे, थोड़ा थोड़ा सा निकालेंगे सब में से थोड़ा थोड़ा सा। टेक्सटाइल वीविंग सारा ही लाल, ट्रांसपोर्ट में नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन ऊपर, कंटेनर टर्मिनल सारे नीचे, वो 150 को टच कर गया। चलो फिर कर ही जाए, जितना इसने करना ना वो कर ही ले। मेरी इसकी जो कैलकुलेशन थी वो मेरा ख्याल है मैंने शायद आपको बताई थी 155 की थी शायद, अब उससे चला गया है ये नीचे, तो मैंने इसको 155 पे भी नहीं खरीदा, ठीक है ना। अब मैं इसकी नई कैलकुलेशन करूंगा तो फिर आपके साथ भी इसका करेंगे। ये मेरा भी यार अच्छे खासे लॉस में है, आ, तो मैं तो परेशान नहीं हूँ, बाकी आप में से अगर कोई परेशान है तो फिर वो इधर उधर हो जाए, क्योंकि सर मैंने तो कभी किसी से नहीं कहा कि शेयर खरीदे या बेचे। आगे चलते हैं जी, तो बात करते हैं कि क्या पोजीशन रही ए, कैंडल की।
कैंडल की पोजीशन देखते हैं, उसके ऊपर थोड़ी सी आ, अपनी राय कायम करने की कोशिश करते हैं। देखिए लास्ट टाइम जब हमने कैंडल डिस्कस की थी तो आप गवाह हैं कि मैंने कुछ भी नहीं कहा था, मैंने बिल्कुल जिक्र नहीं किया था कि मार्केट में आगे क्या होने जा रहा है, ठीक है ना। मैंने सिर्फ आपसे ये कहा था कि आप खुद ही फैसला करने के क्या होना है। तो लोगों ने कहा, काफ़ी दोस्तों ने कहा नहीं जी ये क्या बात हुई, आपने आ, अब आप हमें डराते हैं हर वीडियो के अंदर और पता नहीं क्या गया। मैंने कहा यार मैंने तो जिक्र ही कोई नहीं किया, <laughs> ठीक है ना। तो लेकिन आज की जो कैंडल है ना, ये जो आज कैंडल बनी है सर, मैं आज की कैंडल से बड़ा खुश हूँ, ठीक है ना। ये बहुत अच्छी कैंडल बनी है। लेकिन देखिए एक चीज़ जो है ना वो हमेशा, अब मैं हमेशा तो नहीं कह सकता क्योंकि आप माशाल्लाह मुझसे बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे समझदार लोग हैं। चले एक राय है कि देखिए टेक्निकल में हम लोग एक राय कायम करते हैं, lower lows, lower highs, higher highs and higher lows, ये चार टर्म्स इस्तेमाल होती हैं, ठीक है। देखें जब कोई जब कोई स्ट्रक्चर जो है, चाहे वो इंडेक्स का हो या शेयर का इटसेल्फ स्ट्रक्चर हो, देखिए उसके अंदर एक आध ग्रीन कैंडल बनने का ये कतन मतलब नहीं होता कि अब स्ट्रक्चर सारा चेंज हो गया, ठीक है ना। हमने ये देखना होता है कि जहाज का मुंह किस तरफ है। अगर जहाज का मुंह जो है वो ऊपर की तरफ हो, कोई एक आध रेड कैंडल बन जाए तो हम परेशान नहीं होते। इसी तरह से अगर जहाज का मुंह नीचे की तरफ हो और एक कोई एक दो ग्रीन कैंडल बन जाए तो हम सर खुश नहीं होते। ये हम टेक्निकल जो स्टडी करते हैं ना सर, ये उनकी आदत होती है, मैं भी उसमें शामिल हूँ, ठीक है ना। लेकिन चलें आज की कैंडल जो है वो अच्छी कैंडल है, गुड कैंडल है, उसके नीचे विक बहुत अच्छी है, <clears throat> वॉल्यूम भी अच्छा था तकरीबन किसी हद तक, रिकवरी भी बहुत अच्छी आई। सो आज की कैंडल पर अगेन नो कमेंट, जो मैंने कहना था सर वो मैंने साथ में कह दिया है, ठीक है ना। अब यहाँ पर मैं कोई इंडिकेटर शिंडिकेटर नहीं लगाऊंगा आज, वैसे ही आज दोस्त बड़े गुस्से में हैं। आगे चलते हैं जी, बर्जर पेंट की बात करते हैं। <clears throat> बर्जर के पेंट की बात करने से पहले मैंने लास्ट अपनी वीडियो में भी ये जिक्र किया था कि ऐसे दोस्त अहबाब के जिनकी जिनका पोर्टफोलियो जो है वो एक मिलियन से कम है वो राब्ता कर सकते हैं। <clears throat> कुछ एक दो दोस्तों ने राब्ता किया जिनका पोर्टफोलियो एक मिलियन था और उससे ज़्यादा भी था, तो मैंने उनसे माजरत की, तो खैर उन्होंने थोड़ा सा माइंड भी किया। असल में सर बात ये होती है कि जिन लोगों जिन दोस्तों के साथ मैं पर्सनल पोर्टफोलियो मैनेजमेंट करता हूँ ना, उनको सर मैंने एवरी वीक टाइम देना होता है, मैं उनसे फ़ोन पर बात करता हूँ डिटेल के साथ।
वो असल में वो सिस्टम नहीं है जिस तरह मुख्तलिफ चलते हैं ना ग्रुप्स वगैरह के, जी वो टेक्स्ट कर दिया तो बस उसके बाद फ़ारग। सर मैंने करनी होती है पर्सनल पर्सन टू पर्सन गुफ्तगू। तो मेरे पास माशाल्लाह अभी तक जितने क्लाइंट हैं ना तो टाइम नहीं होता, तो इसलिए मैंने आपसे माजरत की थी कि वो प्लीज़ जो है ना वो अभी राब्ता ना करें। मैं इंशाल्लाह जैसे ही मेरे पास कोई सिचुएशन बनती है मैं ज़रूर जो है वो उनको टाइम दूंगा सर। बाकी जो जिनका पोर्टफोलियो छोटा है वो राब्ता कर सकते हैं, दो लाख, तीन लाख, पाँच लाख, वो आप वो राब्ता कर लीजिए, उनके लिए थोड़ा सा मैंने सिस्टम रखा हुआ है। आगे चलते हैं जी, बर्जर पेंट की बात करें सर, बर्जर जो है ये गिरा तकरीबन एक सौ सोलह रुपये से, और एक सौ सोलह रुपये से गिरने के बाद इस वक्त जो इसकी पोजीशन है ये खड़ा है नाइन्टी वन पे, ठीक है। तो अब एक इंडिकेटर है उसको हम लगाने की कोशिश करते हैं। अब इसमें इसके अंदर ना लोगों का इंटरेस्ट बड़ा कम हो गया है शेयर के अंदर, वॉल्यूम भी तकरीबन ना होने के बराबर है। इंडिकेटर अगर लगाएं हम, बुलिंजर बैंड क्या कहता है, तो बुलिंजर बैंड कहता है जी कि हालात बड़े ख़राब हैं, ठीक है, क्योंकि अगर आप ये देखिए बुलिंजर बैंड के बारे में ये राय कायम की जाती है कि जब इसके लोअर लोअर जो इसका लेवल है उसको जब शेयर टच करता है और उसके बाद ट्वेंटी डी एम ए को टच करता है और अगर वहाँ से ये ऊपर की तरफ निकल जाता है तो देर इज़ अ चांसेस कि इसकी रिकवरी शुरू हो जाएगी। लेकिन अगर वहाँ से टकराने के बाद अगर ये मज़ीद नीचे की तरफ आता है, जैसा कि ये आया और फिर इसने थोड़ी सी ट्राई की, देन फिर नीचे, इसका मतलब ये होता है कि there is a something wrong और मामलात जो है वो थोड़ा आगे तक चलेंगे। जिन लोगों को, जिन दोस्तों के पास ये बर्जर पेंट है वो आ, अगर उन्होंने बहुत ऊपर वाली प्राइस पर खरीदा हुआ है तो मेरा नहीं ख्याल कि लॉस बुक करना चाहिए, इनको मज़ीद देखना चाहिए कि ये शेयर कहाँ तक नीचे जा सकता है। आ, शायद कोई एटी रुपये के करीब तक भी चला जाए, वहाँ से ये अपनी रिकवरी दिखाए तो वहाँ पे उसको ज़रूर जो है वो एवरेज करना चाहिए। तो जैसे ही ये रिकवरी दिखाएगा तो काफ़ी अच्छे चांसेस हो जाएंगे आपके पास कि आप ना सिर्फ इसमें से अपना लॉस कवर कर सकें बल्कि किसी हद तक आप इसमें से प्रॉफिट भी ले सकें। आ, बाकी अगर आप कोई और इंडिकेटर इस्तेमाल करना चाहते हैं, चलें आर एस आई कर लेते हैं, आ, क्योंकि मैं तो ज़्यादा इंडिकेटर इस्तेमाल नहीं करता, लेकिन आप लोगों के लिए मैं कर देता हूँ। आर एस आई की देखें बात करें तो वो बिल्कुल इकतीस रुपये के <laughs> इकतीस रुपये की बात हो गई, इकतीस रुपये चली गई है थर्टी वन पे। लेकिन यहाँ पर आप अगर गौर करें इसकी आर एस आई के ऊपर, तो आर एस आई का जो आगे से टिल्ट है वो देखें, पहले होता पहले था उसका मुंह बिल्कुल नीचे की तरफ, अब ये वहां से थोड़ा सा ना सीधी हुई है। इसका मतलब ये है कि इसके अंदर जो गिरावट था, जो ये फॉलिंग नाइफ बना हुआ था, उसके अंदर थोड़ी सी बेहतरी आई है। या आप यूं कह सकते हैं कि उस फॉलिंग नाइफ की जो रफ्तार थी वो थोड़ी सी कम हुई है और कम होने की वजह क्या है, इसमें लगने वाला वॉल्यूम कम हुआ है। मैं हमेशा आप लोगों से कहता हूं कि प्राइस एक्शन जिस वक्त आपने स्टडी करना हो तो उसके अंदर वॉल्यूम जो है ये एक बहुत बड़ा इंपैक्ट क्रिएट करता है। तो इस वक्त जो इसकी आरएसआई है वो 31 पे है, थोड़ी सी बेहतर ज़रूर हुई है लेकिन इसमें अभी रिकवरी शो नहीं की। ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। तो जिनके पास है वो प्लीज़ अपनी कैलकुलेशन कर लें, उन्होंने क्या करना है। आ, बस जी आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।